क्या आपके चेहरे पर भी pigmentation, pimples, open pores, dark spots, this that, ये ब्रेकआउट वो ब्रेकआउट लौट लौट कर वापस आता है? क्या आप उस लॉट को बिलोंग करते हैं जो कहते हैं कि क्लियर स्किन तो भाई लग्जरी होती है? तो बिलीव मी, आज मैं ये लग्जरी का गिफ्ट आपको देने के लिए आई हूँ। आपका स्किन का टेक्सचर चाहे जो भी हो, आपकी स्किन बिल्कुल क्लीन हो सकती है, बिल्कुल वाइब्रेंट हो सकती है। वो जो परेशानियां बार बार लौट लौट कर आती हैं वो वंस एंड फॉर ऑल हमेशा के लिए चली जाएगी, प्रोवाइडेड आप इसको एग्जैक्टली ऐसे ही फॉलो करें जैसा कि वीडियो में बताया जाएगा और बिना किसी नागा किए, यानी कि आपको इसको रिलीजियसली फॉलो करना है, कोई भी ब्रेक बीच में नहीं लेना है। अगर कर लेते हैं तो happy skin to you. Hello to all the wonderful people out there, welcome back to the channel. आशा करती हूँ मेरा परिवार खुश है, स्वस्थ है, अपना ख्याल रख रहा है और बहुत पॉजिटिव है। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो बहुत बहुत स्वागत। मेरा नाम है प्रेरणा, चैनल का नाम है Preetiprerna और यहाँ पर मैं गजब की डीआईवाई रेमेडीज़ लेकर आती हूँ जिसे इस्तेमाल करके मेरा परिवार बहुत खुश है। तो अगर आप भी हमारी खुशियों का हिस्सा बनना चाहते हैं तो नीचे जो लाल रंग का बटन है उसे क्लिक कर दीजिए, उसके बगल में एक बेल आइकन है उसे भी क्लिक कर दीजिए और आप बन गए हमारा खूबसूरत सा हिस्सा। और अगर कहीं इस प्रोसेस में आपको हमसे प्रेम हो जाए और आप हमको पर्सनली जानना चाहें तो आप मेरे दूसरे चैनल जिसका नाम Preetiprerna व्लॉग्स है उसको भी सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि हम एक दूसरे को थोड़ा और पर्सनली जान सकें। आज के वीडियो में मैं आप सभी से बात करने के लिए आई हूँ अबाउट विटामिन ई। जी हाँ, वही विटामिन ई का कैप्सूल जो हम बहुत सारी रेमेडीज़ में इस्तेमाल करते हैं। मैं आपको सिर्फ इतना ही बोलती हूँ कि ये प्रिजर्व करेगा इस रेमेडी को और लंबे समय के लिए आप इसको इस्तेमाल कर पाएंगे। लेकिन आज मैं आपको समझा रही हूँ कि ये Vitamin E Oil अपने आप में कितना सक्षम है आपके स्किन के टेक्सचर को बरकरार रखने के लिए, उसे Healthy रखने के लिए। किसी भी प्रकार का ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस, किसी भी प्रकार का एक्सटर्नल एनवायरनमेंट का स्ट्रेस आपकी स्किन को होने ही नहीं देगा। जी हाँ, vitamin E is the most potent thing जो आपकी स्किन स्वयं बनाती है। क्या ये आप जानते हैं? जी हाँ, आपकी स्किन विटामिन ई खुद प्रोड्यूस करती है। इसी वजह से जब टॉपिकली इसका एप्लीकेशन किया जाता है तो आपकी स्किन इसको झट से पहचान जाती है। मैं आप सभी को बता चुकी हूँ कि हमारी स्किन को हमारा दूसरा मुंह कहा जाता है। कुछ चीज़ें हम मुंह से खाते हैं, अच्छी डाइट लेते हैं जो कि विटामिन ई में रिच होती है, जिसकी वजह से हमारे ब्लड को विटामिन ई मिलता है और वो अंदर कोशिकाओं में जाके हमारी स्किन को विटामिन ई देता है। दूसरा तरीका, आप ऊपर से कोई चीज़ अप्लाई करते हैं और हमारी स्किन यहीं से इसको खा लेती है, लिटरली नहीं लेकिन यस एब्जॉर्ब कर लेती है, इसीलिए स्किन को दूसरा मुंह कहा जाता है। अब विटामिन ई का अगर आप सही इस्तेमाल करना चाहते हैं अपनी स्किन को इम्प्रोवाइज करने के लिए, सबसे पहली चीज़ जिसका सभी को ख्याल रखना है वो है इंटरनली इसका भरपूर मात्रा में होना, यानी कि आप अपनी डाइट में भी विटामिन ई का ख्याल रखेंगे। इन सभी खाद्य चीज़ों में विटामिन ई भरपूर मात्रा में होता है। इनमें से एक चीज़, कम से कम एक चीज़ आपको हर दिन अपनी डाइट में लेना है और विटामिन ई की मात्रा आपके शरीर में बिल्कुल बनी रहेगी। ना तो आपकी आईसाइट वीक होगी, ना आपकी स्किन खराब होगी, ना ही आपके बालों में कोई परेशानी आएगी। देखिए, ये बिल्डिंग प्रोसेस है, एक दिन में मैजिक नहीं होता कि आज एक कैप्सूल खाई एंड वी आर हैप्पी, ऐसा नहीं होगा। आपको विटामिन ई अगर लगता है कि ये चीज़ें मैं नहीं ले सकता हूँ या ले सकती हूँ, या हम अपनी डाइट का ख्याल नहीं रख सकते, तो विटामिन ई की कैप्सूल आती है जो कि खाने के लिए ही होती है। वो तो हम टॉपिकली लगा लेते हैं, पर अल्टीमेटली वो आपके खाने के लिए है। तो एक tablet every single day after your breakfast आप ले सकते हैं। लेकिन जिनकी स्किन ऑयली है, क्योंकि ये Vitamin E Oil होता है, तो आपके शरीर में ज़्यादा हो सकता है। ऑल्सो ये फैट सॉल्युबल होता है, यानी कि मोस्ट ऑफ द जो विटामिन्स होते हैं वो पानी में मिलते हैं। इस वजह से अगर उनकी मात्रा ज़्यादा भी हो जाए तो वो टॉयलेट के रास्ते हमारे शरीर से बाहर आ जाती है। आप समझ रहे हैं, जब हम यूरिन पास करते हैं। लेकिन क्योंकि विटामिन ई फैट सॉल्युबल होता है, इसीलिए ये आपके शरीर में जो फैट मॉलिक्यूल्स होते हैं वहां पर जाकर डिपॉजिट हो जाता है। अब डिपॉजिटेड तो रहना चाहिए, लेकिन एक्सेस मात्रा में नहीं, क्योंकि ये काफ़ी हार्मफुल होता है। तो क्या किया जाए, द बेस्ट वे इज, अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आप हफ्ते में दो दिन इसका सेवन करेंगे, दैट्स ऑल। अगर आपकी स्किन ड्राई है और आपको ड्राई स्किन से रिलेटेड परेशानियां स्किन में बार बार आती हैं, तो आप इसका जो सेवन है वो हफ्ते में चार बार करेंगे। समझ में आ गया? ब्रेकफास्ट के बाद आप ये Vitaamin अपनी बॉडी के अंदर लेंगे। जो भी कैप्सूल आपके पास अवेलेबल है आप वो ले सकते हैं। The best practice would be कि आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें, जो आपकी बॉडी में सूट करता है उसका इस्तेमाल करें। However most of the vitamin E जो अवेलेबल हैं आजकल काफ़ी अच्छी हैं, you can absolutely make use of. Now हमने अपनी डाइट में विटामिन ई को रेगुलेट कर लिया, हम सप्लीमेंट भी ले रहे हैं आफ्टर ब्रेकफास्ट। हमारी बॉडी में विटामिन ई की डेफिशिएंसी तो बिल्कुल नहीं है, ये बात तो क्लियर हो चुकी है। That means internally vitamin E की कोई भी परेशानी हमारी बॉडी को नहीं है। Now comes the external body. अब हम अपनी स्किन को एक्सटर्नली विटामिन ई का डोज देंगे। सही तरीके सही मात्रा में अगर आप देंगे तो आपकी स्किन पर आपको कोई परेशानी नहीं होगी, बल्कि इन द लॉन्ग रन आपकी स्किन एकदम you know मलाई जैसी हो जाएगी, कोई परेशानी आपकी स्किन पर नहीं होगी। And you will have the confidence कि आप बिल्कुल बेयर मेकअप बेयर एनीथिंग बाहर जा सके, सनस्क्रीन के बिना नहीं, बट वैसे आप बिल्कुल बाहर जा पाएंगे, आपको कोई परेशानी आज सच नहीं होगी। क्या करना है ये बताने से पहले मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ कि क्यों करना है। जैसा कि मैंने आपसे कहा कि एक बार मन वहाँ पहुँच जाए तो बॉडी के लिए बहुत आसान हो जाता है उस चीज़ को करना और ख़ुद वहाँ पर पहुँचना। इसीलिए सबसे पहले मैं आपके मन को इस बात का विश्वास दिलाना चाहती हूँ कि जो आप कर रहे हैं वो आपकी स्किन के लिए एक वरदान साबित हो सकता है, प्रोवाइडेड आप इसको रेगुलरली और रिलीजियसली करें।
सबसे पहला पॉइंट है कि विटामिन ई एक प्रिजर्वेटिव है। मैंने आपको कितनी सारी रेमेडीज में बोला है कि विटामिन ई इसको you know life provide करेगा, लंबा चलेगा। ऐसा इसलिए कहा है क्योंकि सारी की सारी ऑर्गेनिक चीज़ें ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आते ही सड़ने लगती है, ख़राब होने लगती है, जो कि vitamin E as a preservative नहीं होने देता, वो ऑक्सीजन को कट कर देता है और जो भी ऑर्गेनिक चीज़ होती है वो प्रिजर्व हो जाती है, राइट। तो ये आपकी स्किन को प्रिजर्व करता है किसी भी ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस से। आप सभी को बहुत अच्छे से जानकारी है कि फ्री रेडिकल्स क्या होते हैं। ये वही होते हैं जो आपकी स्किन को सारी परेशानी देते हैं। तो इन्हीं फ्री रेडिकल्स के जो डैमेज है उससे आपको प्रोटेक्ट करता है Vitamin E Oil. ऑल्सो ये गजब का एंटीऑक्सीडेंट है। Again anti means against, oxidant means oxygen, तो ऑक्सीजन के अगेंस्ट होता है, इसीलिए जलने नहीं देता और स्किन को प्रिजर्व करके रखता है, एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज देता है। जी हाँ, कोई रिंकल्स नहीं आने देता, कोई ब्रेकआउट नहीं होता, तो कोई निशान नहीं रह जाता, कोई भी झुर्रियाँ नहीं आती क्योंकि ड्राई कभी होने नहीं देता स्किन को। तो अल्टीमेटली आपकी स्किन बहुत रेडिएंट हो जाती है ग्रेजुअली, एक बार में नहीं। Vitamin E is photo protective, यानी कि ये एक नेचुरल सनस्क्रीन है। हम जब भी घर से बाहर जाते हैं तो सनस्क्रीन लगाते हैं। क्यों लगाते हैं? ताकि स्किन पर यूवी रेडिएशंस जब भी पड़े तो डैमेज कम हो। लेकिन अगर आपकी स्किन पहले से ही अगर प्रिपेयर्ड हो कि थोड़ी बहुत धूप आ भी जाए तो हम खुद झेल लेंगे, इस तरह का कॉन्फिडेंस अगर आपकी स्किन पर है तो बिलीव मी विटामिन ई की मात्रा आपकी स्किन में काफ़ी अच्छी है, क्योंकि विटामिन ई ही वो फोटो प्रोटेक्टिव शील्ड है जो आपकी स्किन में डैमेज नहीं होने देती। बहुत सारी रिसर्चेज में, बहुत सारे शोधों में ये पाया गया है कि विटामिन ई एक इम्यूनिटी है आपकी स्किन और आपके बालों के लिए। जी हाँ, लोहे की जो ग्रिल होती है उसमें रस्ट हो जाता है, इसलिए हम पेंट करते हैं। Just like that vitamin E आपके सेल्स को एक प्रोटेक्टिव कवरिंग देता है ताकि वो डैमेज ना हो पाए। तो आप समझ सकते हैं आपकी स्किन, आपके बाल, आपके हर सेल के लिए एक प्रोटेक्टिव शील्ड है, इम्यूनिटी बिल्डर है, फोटो प्रोटेक्टर है, क्या नहीं है। विटामिन ई आपके लिए बहुत अमेजिंग चीज़ है अगर आप इसको सही तरीके से इस्तेमाल करते हैं तो। तो अब हमें समझ में आ चुका है कि क्यों करना है। अब बात करते हैं क्या करना है। सबसे पहली चीज़ जो आप कर सकते हैं वो है आप अपना मॉइस्चराइज़र ले सकते हैं रात के समय। मैं जो भी प्रक्रिया आपको बता रही हूँ वो सिर्फ रात को सोने से पहले की प्रक्रिया है। दिन भर में आप ऑयल का एप्लीकेशन ऑब्वियसली अपने चेहरे पर नहीं करेंगे because it is not very comfortable, चिपचिप होता है, धूल लग जाती है, समथिंग और द अदर. इसीलिए रात को सोने से पहले आप अपने चेहरे को वॉश कीजिए। सर्दियाँ आ रही है, कैसे करें I don't know, just do it, it's very important. आप अपने चेहरे को देखिए, सर्दियाँ इज द बेस्ट टाइम जब आप अपना टेक्सचर जो है ना अपलिफ्ट कर सकते हैं। नहीं मान रहे ना, मत मानिए, कोई कुछ नहीं कर सकता, बट दिस इज एक एक्सपीरियंस फैक्ट बता रही हूँ कि सर्दियों में आप अपनी स्किन को जितना अच्छा कर लेंगे ना, गर्मियों में वो मेंटेन करके रखना पड़ेगा, दैट्स ऑल। क्योंकि अचीव नहीं कर सकते गर्मियों में बिकॉज इतना ज़्यादा स्ट्रेस होता है एक्सटर्नल, तो सर्दियां is the best time. Now what needs to be done, सबसे पहले सोने से पहले अपने मुंह को अच्छे से वॉश कर लीजिए। फेस वॉश यूज़ करते हैं तो फेस वॉश, अदरवाइज बेसन या जो भी आप यूज़ करते हैं उससे आप वॉश कर सकते हैं। फेस वॉश करने के बाद आप अपना मॉइस्चराइज़र ले सकते हैं, जो भी आप इस्तेमाल करते हैं, जिसके लिए आप मतलब डाई हार्ड फैन है कि भैया बस यही है जो मॉइस्चराइज़र है, तो वो मॉइस्चराइज़र ले लीजिए। इसमें आप दो ड्रॉप Vitamin E Oil ले लीजिए एंड अच्छे से अपने आईलिड्स पर, अपने आईब्राउज पे, अपने अंडर आई पे, you know sides of the lips, around the mouth, that is जो आप बोलते हैं, आपके नोज के साइड में प्रॉपरली लगाइए, अपनी गर्दन पर अच्छे से अप्लाई कीजिए and then let it be. Next day morning जब आप हल्के ल्यूक वार्म वाटर से, सर्दियां हैं ऑब्वियसली, जब वॉश करेंगे ना तो जो ऑयल है वो तो वाइप ऑफ हो जाएगा, जो रह जाएगा वो सिर्फ सपल स्किन होगी। ऐसी स्किन आपने कभी देखी नहीं होगी। जिनका बहुत कम डैमेज है उनको तो फर्स्ट एप्लीकेशन में दिख जाएगा, जिनका बहुत ज़्यादा डैमेज है उनको ग्रेजुअली बिल्डअप होगा, लेकिन you would be surprised कि आपकी स्किन कैसे हो रहा है ये। Another thing that can be done is आप एलोवेरा जेल ले लीजिए, इसमें दो ड्रॉप्स विटामिन ई की ले लीजिए, इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए and apply it all over your face and your neck और आराम से सो जाइए। Next day morning repeat the same, lukewarm water से वॉश करेंगे and you will have nothing but so vibrant. क्योंकि एलोवेरा अगर आप नेचुरल लेते हैं तब तो कमाल ही है, अदरवाइज कोई ट्रांसपेरेंट अच्छी कंपनी का लेते हैं तो भी आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स दिखने स्टार्ट हो जाते हैं। साक्षात मॉइस्चर है एलोवेरा और विटामिन ई आपकी स्किन का ही पार्ट है, तो गजब के रिजल्ट्स आपको इमीडिएट दिखने मिलते हैं। Another thing that you can do is आप एक छोटी सी डब्बी ले लीजिए, इसमें आपको लेना है एक चम्मच कोकोनट ऑयल और इसमें आपको लेना है दो कैप्सूल विटामिन ई की। अगर आपके पास कैप्सूल नहीं है, एक्चुअल Vitamin E Oil है, तो आप वन फोर्थ चम्मच इसमें डाल लीजिए, मतलब जितना भी कोकोनट ऑयल लिया है उसका वन फोर्थ आप इसमें Vitamin E Oil ले लीजिए, टूथपिक से जिससे भी स्टर कर लीजिए and keep it along your bed side, जहाँ भी आप सोते हैं। सोने से पहले जस्ट you know थोड़ा सा लीजिए, tap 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 like this and उसके बाद अप्लाई, अच्छे से मसाज कर लीजिए। देखिए जब हम ऑयल बहुत सारा लेते हैं तो ऑयली हो जाता है, जब बहुत थोड़ा सा जस्ट फोर ड्रॉप्स पूरे चेहरे पे एंड मसाज इट प्रॉपरली, अपनी आंखों के नीचे ऊपर प्रॉपर मसाज करके एंड you know नेक पर भी, एंड देन यू स्लीप. तकिया गंदा हो जाएगा। देखिए इतना सारा नहीं लगाना है कि तकिया गंदा हो जाएगा, it is very very little आपको लेना है and apply it all over your face. अगर आपकी ऑयली स्किन है तो आप इसको हफ्ते में सिर्फ तीन बार करेंगे, दैट्स ऑल। इससे ज़्यादा हमें ज़रूरत भी नहीं है, क्योंकि जो ऑयली जो ऑयल ग्लैंड्स होते हैं वो बस रेगुलेट हो जाते हैं कि भैया इतना सारा ऑयल नहीं प्रोड्यूस करना है, तो बिहेव योर सेल्फ। और जो ओपन पोर्स की परेशानी ऑयली स्किन वालों को हो जाती है वो सबसाइड होने लगती है। यही प्रूफ होगा कि आपको ये चीज़ सूट कर रही है। अगर आपकी ड्राई स्किन है तो पूरी सर्दियां रोज़ करिए, कोई परेशानी नहीं है। अगर आपको इनिशियली ब्रेकआउट्स आते हैं तो आप ब्रेकआउट जब एक्टिव है तब के लिए रुक सकते हैं, लेकिन उसके बाद फिर से स्टार्ट कर दीजिए। ग्रेजुअली आपको दिखेगा कि आपकी स्किन इसके लिए काफ़ी कंफर्टेबल हो गई है और बहुत ही गजब के रिजल्ट्स आपको दिखेंगे। आपकी स्किन कैसे रिवर्ट करेगी, सपल हो जाएगी, बाउंसियर हो जाएगी, कोलाजन अच्छे से बनने लगेगा, स्ट्रेच्ड लगेगी आपको, आपकी स्किन पर ये कॉन्फिडेंस दिखने लगेगा कि भैया किसी चीज़ की आवश्यकता नहीं है, ऐसे ही बाहर जा सकते हैं। That's when you know that this suits you really well. ये है विटामिन ई जो कि आपको रिलीजियसली, रेगुलरली हर दिन ट्राई करना है ड्राई स्किन पीपल, और ब्रेकआउट्स जब हैं तब नहीं करना है। और जिनको ऑयली स्किन है उनका सिर्फ हफ्ते में तीन बार का application would be sufficient. And अगर आप इसको बिना ड्रॉप किए, लाइक हफ्ते में तीन बार आपने ढंग से किया है, बिलीव मी आपकी स्किन का जो टेक्सचर है वो इतना इम्प्रोवाइज हो जाएगा that you are going to be surprised कि भाई पहले क्यों नहीं पता था। Better late than never. तो आप ट्राई कर लीजिए, स्किन अच्छी होगी। बहुत सारे लोग लिखते हैं कि मेरी एज थर्टी प्लस है, फोर्टी प्लस है, क्या असर करेगा? जी बिल्कुल करेगा। आपको सिर्फ विश्वास करना है that yes it is going to bear results for me. करिए। मैंने खुद देखा है अपने सामने, फिफ्टी ईयर्स की जो महिलाएं हैं वो मुझे मैसेज कर रही हैं, सिक्सटी ईयर्स की महिलाएं मुझे मैसेज कर रही हैं that so and so things are working for me, they are sharing their pictures, they are so happy. And believe me, आप सबकी खुशी में मेरी खुशी है। मैं आप लोगों के साथ कोई ऐसी चीज़ शेयर नहीं करूँगी जो कि मैंने नहीं देखा है कि you know काम करेगी या जिस पर मुझे विश्वास नहीं है। आप बहुत इत्मीनान के साथ ये सारी की सारी चीज़ें अपने लिए कर सकते हैं। मैं इतना लंबा इसलिए बोलती हूँ ताकि आप इसको अच्छे से समझ सकें, इस पर विश्वास कर सकें। और जैसे ही आपने किसी चीज़ पर अपना विश्वास रखा, आप एप्लीकेशन करेंगे और रिजल्ट्स आपके सामने आ जाएंगे। इसीलिए हैव कंप्लीट फेथ। होप एक चीज़ होती है, फेथ एक चीज़ होती है। जब विश्वास होता है ना किसी चीज़ पे, faith can move mountains. पर ऑब्वियसली हमें माउंटेन्स नहीं मूव करने हैं, बस विश्वास कीजिए और करते जाइए। आशा करती हूँ मेरे परिवार को मेरी ये प्रस्तुति पसंद आई होगी। अगर आपको ये टॉपिक समझ में आया है तो इसको ट्राई कीजिए, अपने लिए इस्तेमाल कीजिए और वापस आके हम सबके साथ शेयर कीजिए कि आपके लिए ये रेमेडी कैसी रही। I am pretty sure कि विंटर्स के बाद जो समर आने वाली है ना, आप काफ़ी खुश हो जाएंगे, आपकी स्किन काफ़ी अच्छी हो जाएगी, प्रोवाइडेड आप इसको रिलीजियसली करें। All the very best to my family. I'll see you all in the next video with something magical for your skin, hair and health. तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, खुश रहिए और Preetiprerna के चैनल से जुड़े रहिए। Thank you so very much.
तो आइए बात करते हैं। टेन मिनट्स मोर प्लीज़। आइए बात करते हैं। नाक ही लाल हो गई भाई। ऑल राइट।